हलो फैंट आम दिश्बीके यूर्वाशिंग्टर आसनलीक्स आज हम बात करेंगे डबलु डबलु रेसलर वीर महान की जिन्होंने तब ग्रेट खली के पास डबलु डबलु महान का क्याईजर डबलु डबलु जैसे खत्म करने पर लगा हुआ है ना डबलु डबलु यू उन्हें कोई पुष दे रहा है ना उनकी कोई डबलु डबलु के मेन रोस्टर में कोई फाइट ही देखने को मिल रही है इस वीडियो में हम WWE के वो सारे आउस प्रैक्सपर बात करेंगे कि आगि क्यों WWE वीड महान का कैरियर खत्रू करना चाहता है आगि क्यों भारत के वीड महान को पुछ नहीं दिया जा रहा है क्या WWE तक ग्रेट खली की तरह वीड महान के साथ भी पार्शायल्टी कर रहा है क्योंकि वो एक भारती है या और कोई बात है वीडियो के अंग तक बने रहिए आपको WWE के बारे में बहुत तो जानने को मिलेगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करने चलिए शुरू करते हैं और जो हॉल थोला WWE का बेसिक चान लेते हैं World Wrestling Entertainment WWE का हैटकोर्टर इस्टेंफ़र्ड कनेक्टिक अमेरिका में है पहले इसे टाइटन स्पोर्ट फिर WWE के नाम से जना जाता था अब WWE हो गया है WWE को 1953 में 70 साल पहले एज कैपिटल रेसलिंग के नाम से फाउंड किया गया था फिर टाइटन स्पोर्ट ने कैपिटल रेसलिंग कोश्परेशन को 1982 में खरीद लिया इसके पाउंडर थी Chase McMahon और Vincent Jr. McMahon अभी इसके एग्जेक्टी चेर्मेन मिन्स McMahon है और CEO Nick Khan 2022 के देटा के कोड़ी 1.3 billion US dollar WWE का revenue था टोटल WWE के assets 1.35 billion US dollar की है टोटल इंप्लोई एपोर्टिंग तो 2017 डेटा आप सब पचास है Now back to the topic WWE देखने में वैसे audience को बहुत मजा आता है पूरी दुनिया की 180 countries में WWE देखा जाता है और WWE पूरी तरह स्क्रिप्टेड होता है फिल्मों की तरह WWE के भी स्क्रिप्ट राइटर्स होते हैं कौन सा wrestler क्या perform करेगा क्या play करेगा कौन match हरेगा कौन सा wrestler match जीतेगा सब कुछ पहले सही scripted रहता है ये कहिए जो audience को या जो audience चाहती है वैसे ही उन्ही audience के पसंद पर script लिखी जाती है जैसे John Cena को ही दे लिए जोन सीना पर पौर नहीं जानता WWE के poster boy सारा कफ्तरा matches ही ये जीत चाते थे क्योंकि उन्हें public पसंद करती थी पर जब ये Hollywood जाने लगे तो इनको नए नए wrestlers से चैसे Roman Reigns ब्रेव वैड से हारता दिखाया जाने लगा क्योंकि ये तो अब कभी कभी दिखाया देंगे और नए wrestlers को अब push देना था ताकि WWE की TRT बनी रहे और John Cena की जगह अब नए wrestlers को व्यादा पुष मिला देखिए WWE में भी इसक्रिप्ट के पौर्डिंग विलेन और हीरो दिखाया जाते हैं जैसे John Cena हमेशा safe ही रहे पर अभी रोमन रेंस ही रिटर्न हुए हैं WWE ने फिर से फीचर में safe बना देगा लेकिन जब बात आती है इंडियन रेसलर्स की अफ्रीका रेसलर्स की एशियन रेसलर्स की तो WWE पाश्याल्टी करने लगता है वीर महान के साथ अभी ऐसा ही किया जा रहा है पुर्वात में जब वीर महान ने WWE की में रोस्टर Monday Night जोवे एंट्री की थी तो WWE ने वीर महान को अच्छा खाता पुष्ट दिया था एज जोहीर यहां वीर महान को WWE सुपर स्टार्प रे मिश्टीडियो और उनके बेठे झॉम्निक रे मिश्टीडियो को वीर महान पे हारता लिखाय गया था पर अब WWE में वीर महान को कोई कुछ नहीं मिला है वह बुरी तरह से WWE से गायगं ही हो गये है इंडियन फैंस में WWE का बहुत क्रेज है और इंडिया से revenue कमाने के लिए WWE पहले को वीर महान को कुछ दिया फिर अचानक उनके लिए कोई भी स्क्रिप्ट नहीं लिखी गई उन्हें बस back scratch रखा जा रहा है और इंडियन फैंस बहुत निराश है इस बात को लेकर स्मैक मैंन कुछ तो एनेक्टी पर ध्यान दे रहे हैं और पुराने रेसलर जिनका कैडियर पूरी तरह से खत्म हो चुका है उन्हें तो वाक्षी कराई जा रही है एक्चामपल के लिए एच पर न्यू रेसलर्स जो एशिया के हैं या खास्ता और से इंडियन हैं उनकी तरफ कोई धान नहीं दिया जा रहा है ये व्वी की परश्याल्टी नहीं तो आप क् सब्सक्राइब करेंगे जो युनाइटि स्टेट्स आप अमेडिका के रिच्टाइड रेसलर्स हैं उनके लिए इस्पेशलिस्टिस लिखकर उन्हें बले बले मैंसर्स जितवाय जा रहे हैं पर जब एशियन इंडियन रेसलर्स की बात आती है तो डवड़वी का श्पात दिया गया फिर ग्रेट खली ने खुश से डव्ड़वी को वाई वाई कर दिया ने वीर महान को ऐसा दिखाया जा रहा था कि वीर महान डव्ड़वी श्परिशार या डुलवी चैंपियों और अब चैंपियों बनना तो दूर की बात है उन्हें रॉस से ही गाइब कर दि इंडियम रेस्टर्स के साथ 15 पास पून रवया आता है आपकी क्या राय है इसे कॉमेंट सेक्सम में जरूर बताएं तो फैंक उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो जरूर पसंदा है होगा आप बंदा है तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और हमारे चैनल को सब्स पास भीडियो